हेलो एवरीवन, स्वागत है आप सभी का Stay Magical हिंदी पे और मेरा नाम है वैशाली और ये जो रीडिंग है ये aries राशि वालों के लिए है, मेष राशि वालों के लिए है, सन मून और राइजिंग कि मार्च के मंथ में आप लोगों के लिए क्या आने वाला है। तो ये है आपकी जनरल लाइफ के लिए, आपकी लव लाइफ और उसके बाद आपके करियर के लिए। और साथ ही साथ हम एडवाइस कार्ड या फिर ऑरेकल कार्ड्स भी देखेंगे कि यूनिवर्स आपको क्या गाइडेंस देना चाहती है। और अगर रीडिंग आपसे मैच नहीं करे, रेजोनेट नहीं करे, तो आप या तो किसी और टैरो कार्ड रीडर की रीडिंग देख सकते हैं या ऊपर मेरा whatsapp number गिवन है, आप इस पर मैसेज कर सकते हैं मुझे व्हाट्सएप पे और आप अपनी पर्सनल रीडिंग जो है वो बुक कर सकते हैं। तो चलिए आगे बढ़ते हैं। सो ये कार्ड्स जो हैं वो ये बताते हैं कि आपकी जनरल लाइफ में मार्च के मंथ में क्या होने वाला है। तो सबसे पहला जो कार्ड है हमारे पास है वो शेडो साइड का कार्ड है। शेडो साइड का कार्ड जो है वो बात करता है हम बहुत टाइम से या तो किसी चीज़ को नज़रअंदाज कर रहे हैं या उस पर गौर नहीं फरमा रहे, उस पर ध्यान नहीं दे रहे हैं। हो सकता है कि हमें किसी चीज़ का डर डर हो या भय हो या फियर हो, इस वजह से, या हो सकता है किसी तरीके की आपकी कोई नेगेटिव थिंकिंग हो जिसको आप फेस करने वाले हो मार्च के मंथ में, जो कि एक तरीके से अच्छी बात भी है और थोड़ा सा आपको अनकंफर्टेबल भी होगा, बिकॉज ऑब्वियसली बात है कि जिस चीज़ से हमें डर लगे अगर वो चीज़ हमारे सामने आ जाए तो कहीं ना कहीं अनकंफर्टेबल होता है। लेकिन उसके बाद का जो होता है टाइम पीरियड वो बेस्ट होता है, बिकॉज हमारे पास यहाँ पे रीबर्थ का कार्ड है। कुछ चीज़ जो है वो ख़त्म होने वाली है आपकी लाइफ में और कुछ नया जो है वो शुरू होने वाला है। किसी तरीके के चैलेंज को, किसी तरीके की डिफ़िकल्टी को, मुसीबत को आप ओवरकम करने वाले हो, उससे आगे बढ़कर निकलने वाले हो। उसके अलावा हमारे पास यहाँ पे कार्ड है टू ऑफ कप्स। डेफिनेटली जो मुझे लगता है आपको अपने किसी अच्छे फ्रेंड से बहुत सपोर्ट मिलने वाला है मार्च के मंथ में। हो सकता है कुछ इमोशनल सपोर्ट मिले। उसके अलावा जो मुझे दिखता है जो लोग ऑलरेडी रिलेशनशिप में हैं, मुझे ऐसा लगता है कि उनका रिलेशनशिप जो है और ज़्यादा ब्लॉसमिंग होगी, उसमें और ज़्यादा अच्छा होगा आपका जो रिलेशनशिप है। उसके अलावा यहाँ पे एट ऑफ वॉन्ड्स का कार्ड है जो कि कहीं ना कहीं बात करता है कि आपकी लाइफ में अब चीज़ें थोड़ा जल्दी जल्दी स्पीड पकड़ेंगी। हो सकता है कि पहले लाइफ में हर चीज़ बहुत स्लो चल रही थी या हर काम बहुत स्लो चल रहा था, लेकिन अब इम्प्रूवमेंट आएगी चीज़ों में बहुत ज़्यादा। हो सकता है कि आप पहले आपको सोचने में या डिसीजन लेने में बहुत टाइम लग रहा हो या दिक्कतें आ रही हो, लेकिन कहीं ना कहीं आप, आपका जो माइंड है वो ज़्यादा अच्छी तरीके से वर्क करेगा, ज़्यादा अच्छे आइडियाज़ आएंगे, ज़्यादा अच्छी क्रिएटिव चीज़ें होंगी। उसके अलावा हमारे पास सेवन ऑफ कप्स रिवर्स में है, जो कि बहुत अच्छी बात है। कहीं ना कहीं बात करते हैं कि मे बी आप किसी चीज़ को लेके कंफ्यूज हैं, उस चीज़ पे क्लैरिटी जो है, ये लव रिलेटेड भी हो सकती है, ये करियर रिलेटेड भी हो सकती है, वो आपको मार्च के मंथ में मिलेगी। हो सकता है आप शुरुआती टाइम में बहुत ज़्यादा स्ट्रेस रहें, परेशान रहें किसी चीज़ की वजह से कि किसी चीज़ का आपको सोल्यूशन नहीं मिल रहा या हल नहीं मिल रहा, लेकिन उस चीज़ में आपको जस्टिस ज़रूर मिलेगा, उस चीज़ का आंसर आपको खुद पता चल जाएगा। और जस्टिस कार्ड भी यहाँ पे यही बात करता है कि किसी ना किसी चीज़ में आपको जस्टिस मिलना। उसके अलावा ये ये भी बात करता है कि कोई हो सकता है आपका कोई कोर्ट केस चल रहा हो, उसमें आपको आपके फेवर में चीज़ें हो सकती हैं मार्च के मंथ में। Then we have the three of pentacle, जो कि बात करता है कहीं ना कहीं कि जो लोग पढ़ाई कर रहे हैं या जो करियर को लेके ज़्यादा फोकस्ड हैं, कहीं ना कहीं इस चीज़ में इनको हेल्प होगा कि उनकी कंसंट्रेशन पावर बढ़ेगी, वो और ज़्यादा अच्छी तरीके से फोकस कर पाएंगे। उसके अलावा अगर मैं शॉर्ट में बताऊं तो यहाँ पे हो सकता है आपकी लाइफ में कोई ऐसा पर्सन आए जो आपको लगे बहुत रोमांटिक है या आपके लिए बहुत अच्छे हैं, लेकिन वो पर्सन आपके लिए बहुत ज़्यादा लॉयल ना हो। तो पे अटेंशन का कार्ड जो है वो बात करता है कि अगर कोई रेड फ्लैग्स हैं कि मीन्स आपको कोई चीज़ें ऐसी दिख रही हैं जो ठीक नहीं हैं, तो उन पर गौर फरमाइएगा। ब्लेसिंग्स है आपकी लाइफ में, लर्निंग होगी, जॉय है। यूनिवर्स आपसे कहती हैं, अल्लाह आपसे कहते हैं कि ट्रस्ट करिए हम पे, जो हो रहा है अच्छे के लिए हो रहा है। थोड़ी बहुत वरीज हो सकती है, बट ओवरऑल जो मुझे दिखता है वो सत्तर परसेंट काफ़ी ज़्यादा अच्छा ही दिखता है। तो चलिए आपकी लव लाइफ देखते हैं। सो, ये है आपके मार्च के लिए लव कार्ड्स कि आपकी लव लाइफ में क्या होने वाला है। तो यहाँ पे बहुत सारे मैसेजेस हैं, ऑब्वियसली बात है एक जनरल रीडिंग है तो मैं आपको सारे बता देती हूँ। कुछ लोगों के लिए मुझे सबसे पहले जो मेन चीज़ लगती है वो ये लगती है कि आप में से काफ़ी सारे लोग जो हैं वो एक लॉन्ग टर्म रिलेशनशिप में आने वाले हैं, किसी स्टेबल रिलेशनशिप में आने वाले हैं, या फिर अगर आप ऑलरेडी किसी रिलेशनशिप में हैं तो वो रिलेशनशिप जो है वो एक स्टेप आगे बढ़ने वाला है, क्योंकि हमारे पास इंगेजमेंट का कार्ड आया है। उसके अलावा जो दूसरी चीज़ मुझे दिखाई देती है वो ये है कि आप में से कुछ लोग जो है सेपरेट होने वाले हैं अपने पार्टनर के साथ। मे बी हो सकता है कि आपका कोई कोर्ट में केस चल रहा हो, डाइवोर्स केस चल रहा हो, इस तरीके की कोई चीज़ हो कि पहले शादी हो चुकी हो। उसके अलावा ये भी हो सकता है कि फाइनेंसिस को, पैसों को लेके कोई दिक्कत आ रही हो, या फिर वो जो पर्सन है आपको लॉन्ग टर्म स्टेबिलिटी नहीं दे रहे हो, एक लॉन्ग टर्म कनेक्शन आपको नहीं ऑफर कर रहे हो, तो हो सकता है उस वजह से आप ये डिसीजन लेंगे या फिर आपका सेपरेशन होगा मार्च के मंथ में।
आप लोग अलग हो जाओगे। उसके अलावा हमारे पास यहाँ कार्ड है हैंग्ड मैन। हैंग्ड मैन का कार्ड जो है कहीं ना कहीं बात करता है कि अगर आप किसी एक चीज़ को लेके बहुत टाइम से कंफ्यूज हो अपनी लव लाइफ में, तो आपको उस चीज़ का हल जो है वो मार्च के मंथ में मिलने वाला है। यहाँ पे टू ऑफ वॉन्ड्स का कार्ड है जो कि कहीं ना कहीं सोलमेट कनेक्शन के बारे में बात करता है। तो आप में से काफ़ी सारे लोग हैं जो ऑलरेडी किसी, मतलब मुझे बहुत अच्छी सी वाइब्स आ रही है, जो ऑलरेडी किसी कनेक्शन में है, एक स्वीट से कनेक्शन में है, रोमांटिक से कनेक्शन में, वो और ज़्यादा स्ट्रांग होने वाला है। आपके जो पर्सन है आपको और ज़्यादा प्रायोरिटी देने वाले हैं और ज़्यादा इंपॉर्टेंस देने वाले हैं अपनी लाइफ के अंदर। हो सकता है आपको कुछ गिफ्ट दें या फिर आप उनके साथ कहीं घूमने फिरने जाएं, इस तरीके के भी चांसेस हैं। और जो लोग सिंगल हैं उनके लिए ये एडवाइस है कि अगर आपकी लाइफ में कोई पर्सन आता है मार्च के मंथ में, so honestly discuss your feelings with each other. उस पर्सन के साथ अपनी फीलिंग्स को डिस्कस करें और इस कॉन्फिडेंस में रहें कि आप लव डिज़र्व करते हैं, चाहे आप कैसे भी हो। उसके अलावा हो सकता है कि आपको शुरू में लगे कि सेफ़ नहीं है किसी पर्सन से बात करना, या शायद आप अपने आप को ब्लॉक करके बैठे हो, लोगों से बात नहीं कर रहे हो, या फिर इतना ज़्यादा लोगों पर ट्रस्ट नहीं करते हो। तो आप लोगों के लिए ये मैसेज है कि it is safe for you to love, open up your heart, कि आप चाहें तो अपना दिल जो है वो ओपन अप कर सकते हैं और एक बार चांस दे सकते हैं। तो चलिए देखते हैं ऑरेकल कार्ड्स में क्या है। यहाँ पे कार्ड है नॉट फॉर यू. सो जैसा मैंने बताया था कि सेपरेशन का कार्ड आया है, कुछ लोग जो हैं उनको रिलेशनशिप में स्टेबिलिटी नहीं मिल रही है या वो खुश नहीं हैं, तो यूनिवर्स आपसे कहना चाहती है कि वो पर्सन जो है वो आपके लिए नहीं है। अगर आपको याद हो तो अभी हमने जनरल रीडिंग में भी देखा था, पे अटेंशन वाला कार्ड आया था कि अगर कोई रेड फ्लैग दिख रहे हैं, कोई ऐसी चीज़ लग रही है और आपको इंट्यूशन आपकी कह रही है कि ये चीज़ ठीक नहीं है, तो उस चीज़ पे विश्वास करिए, उसको मानिए। Then we have this card time to go. Time to go जो है वो कार्ड कहीं ना कहीं बात करता है कि अब आपका ज़िंदगी में आगे बढ़ने का समय जो है वो आ चुका है, कि किसी चीज़ को छोड़ के आप आगे बढ़ें या किसी पर्सन के साथ आगे बढ़ें या फिर कुछ न्यू अपनी लाइफ में शुरू करें। उसके बाद हमारे पास कार्ड है टू बी फेयर। अगर आप किसी के साथ भी हैं तो उनके साथ फेयर रहें, किसी के साथ भी कुछ गलत ना करें, तो ही आपको आगे लाइफ में अच्छी ब्लेसिंग्स मिलेंगी या आपको लाइफ में आगे खुशियाँ मिलेंगी। सो, चलिए देखते हैं कि आपके करियर में क्या है, क्या आने वाला है मार्च के मंथ में। सो, अब बात करते हैं आपकी करियर की। तो अगर हम करियर की बात करें तो करियर के लिए मार्च का मंथ आपके लिए बहुत अच्छा है। आप ये लगा लीजिए कि आपको बहुत अपॉर्चुनिटीज़ मिलने वाली है मार्च के मंथ में।
बहुत सारी न्यू बिगनिंग्स जो है, नई शुरुआत जो है आपकी मार्च के मंथ में होगी। और अगर आप अपना कुछ नया वर्क स्टार्ट करने वाले हैं तो वो आप कर सकते हैं। उसके अलावा हमारे पास एस ऑफ सॉर्ड्स का कार्ड है। अगर किसी चीज़ को लेके डाउट है या काम शुरू करें या ना शुरू करें या अपनी लाइफ में कोई चेंजेस लाएं या नहीं लाएं, तो वो सारी चीज़ें जो है उनके रिगार्डिंग डिसीजन जो है आप मार्च के मंथ में लोगी। हो सकता है आपको कोई ऑफ़र मिलने वाले हो अपनी जॉब को लेके या फिर अपने वर्क को लेके, अपने बिजनेस को लेके। हो सकता है आप लोगों की ट्रैवलिंग हो जो कि आपके लिए बहुत ज़्यादा जो है अच्छी हो निकले, आपको उससे बेनिफिट होगा, आपको उससे कुछ ना कुछ प्रॉफिट होगा, क्योंकि यहाँ पे नाइन ऑफ पेंटिकल्स का कार्ड है। हो सकता है कि आप इस मंथ मार्च के मंथ में अपने ऊपर बहुत खर्चा करेंगे और लेकिन उससे हाँ आपके पैसों में कोई कमी नहीं आएगी, ऐसा कुछ इशू नहीं है। मनी वाइज बहुत अच्छा है। ऑरेकल कार्ड की बात करें तो हमारे पास यहाँ पे कार्ड आया है be bold, unleash your adventure side, take risk and be daring. Definitely बहुत सही चीज़ आई है इसमें कि आप अगर किसी अपॉर्चुनिटी का वेट कर रहे थे या कुछ नया शुरू करने की कोशिश कर रहे हैं, रिस्क लेने की कोशिश कर रहे हैं, तो मार्च के मंथ में आप कुछ नया स्टार्ट कर सकते हैं बिकॉज आपके लिए अच्छा मंथ है। उसके बाद हमारे पास यहाँ पे कार्ड है life review. Take inventory of your life and resolve to change or heal anything that is unbalanced. Again, अगर आपको लगता है आपको अपनी लाइफ में कुछ चेंजेस लाने की ज़रूरत है अपने वर्क एंड करियर में, एजुकेशन में, या फिर कोई डिसीजन लेने की ज़रूरत है, तो मार्च का मंथ जो है वो बेस्ट है उस चीज़ के लिए। Then we have the card, the creative writing. Make time to write down your thoughts in a journal or pen and pen an article or a book. So basically ये कार्ड जो है वो कहीं ना कहीं बात करता है कि आपके दिमाग में कोई भी आइडियाज़ आएँ या कोई भी थॉट जो भी है आए आपके दिमाग में, तो आप उसको अगर कहीं पे नोट डाउन कर लेंगे तो आपके लिए वो ज़्यादा अच्छा रहेगा। बिकॉज मुझे बहुत स्ट्रॉन्ग एनर्जी आ रही है कि आपके वर्क, करियर और एजुकेशन में कुछ ना कुछ नया चेंज जो है, अच्छी चीज़ जो है वो आने वाली है मार्च के मंथ में। और अगर ये रीडिंग जो है आप लोगों से मैच करती है, रेजोनेट करती है, तो मुझे करें सॉरी कमेंट सेक्शन बॉक्स के थ्रू ज़रूर बताइएगा और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना, वीडियो को लाइक करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा। Thank you so much.